आज सुबह मैंने अक्षय कुमार की नई मूवी कट फुतली डिस्नी प्लस होट स्टार पर देखी और उसको देखने के बाद मेरा पहला रियक्शन ये था इसकी जरूरत थी क्या ये मूवी है ओफिशल रिमेक अफ तमिल मूवी राध सासन और जिसे पहले ही बहुत सारे लोगों ने देख लिया है और काफी पसंद भी किया है तो बॉलिवुड ने बोला चलो इसको भी खराब करते हैं ये मूवी मुझे शुरुआत से लेकर एंड तक बहुत ही मिडियोकर लगी ऐसा लगा कि बस मेकर्स का अक्टर्स का बनाने का मन ही नहीं था कि चलो यार एक और स्क्रिप्ट आई है चलो इसको भी बना लेते हैं चलो देख लेते हैं क्या होगा बिलकुल यही थौट्स लग रहे थे मुझे सभी के इस मूवी में ना तो एक्टिंग कोई एक्स्ट्राइडिनरी है ना ही कोई इसकी कास्टिंग बहुत बढ़िया थी और यह किसी भी तरीके से औरीजनल मूवी को बढ़िया नहीं बना र अक्षा कुमार इस मूवी में भी बिलकुल वैसे ही हैं जैसे अपनी पुरानी इस साल की मूवीज में थे उन्हें देखकर साब पता चल रहा था कि उन्हें इस मूवी को करने का कोई मन नहीं है लेकिन स्क्रिप्ट आ चुकी है पैसे मिल चुके हैं तो भाई चलो बना ले पिसे हैं और पैसे आइंगे मैंने पूरी मुवी में इमोशनली कनेक्ट होने की इसके साथ कोशिश की लेकिन वह मैं टीयो कर एक्टिंग देखकर आपको हसी तो आ ही जाएगी इस मूवी में वो गाना डालने की ज़रूरत क्या थी हर मूवी में गाना काम नहीं करता है वो इतना क्रिंजी गाना है और बिल्कुल भी फित नहीं बैट रहा है तो मूवी के साथ रकुल प्रीट सिंग इसमें देख लो फ्री में जाकर यूट्यूब पर देख सकते हो और क्लिक करो इस वीडियो पर ये जानने के लिए कि बॉलिवुड इतनी सारी फ्लॉप मुवी क्यों दे रहा है और मेक शूर टू सब्सक्राइब